डेट है आज 8 नवंबर 2021। ये सब टॉपिक कवर करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव। ये प्रीलिम्स और GS Paper-2 के लिए इंपॉर्टेंट है। ये एक मीटिंग होती है जो इंडियन नेवी कराती है। अभी ये मीटिंग हुई है गोवा में, 7 से 9 नवंबर के बीच में ये मीटिंग चल रही है। बाई इनियल गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव बोलते हैं इसको। बाई इनियल का मतलब है वंस इन 2 ईयर, 2 साल में जब कोई इवेंट एक बार होता है उसे बाई इनियल बोलते हैं। तो 2 साल में एक बार होती है। नवर, ये नवल वॉर कॉलेज है गोवा में, वहाँ पे होती है, उसके अंडर होती है। इस साल की जो थीम है इसकी वो है maritime security and emerging non traditional threat, a case for proactive role for Indian Ocean region navies. जो इंडियन ओशन रीजन है हमारा, ये वाला रीजन, इसमें जो नेवी है उनकी पार्टिसिपेशन कराना इसका मेन काम है। और मैरीटाइम सिक्योरिटी, मैरीटाइम सिक्योरिटी का मतलब है, ये मैरीटाइम सिक्योरिटी मतलब ओशन में सिक्योरिटी, समुद्र में सिक्योरिटी, सुरक्षा, कि यहाँ पे क्या है जो ट्रेड वगैरह हो, व्यापार हो, वो आसानी से हो, ऐसा नहीं कोई लुटेरे लूट लें या यहाँ पे कोई घुसपैठिया आ जाएं, आसपास की कंट्रीज़ में घुस जाएं या इंडिया में घुस जाएं। ये मैरीटाइम सिक्योरिटी इंश्योर कराने के लिए इसमें बातचीत होती है। तो ये थर्ड एडिशन हुआ है अभी, इंडियन नेवी का आउटरीच इनिशिएटिव है। ये मल्टी नेशनल प्लेटफॉर्म है जिसमें बहुत सारी कंट्रीज़ को और भी बुलाया जाता है। इंडियन नेवी के साथ साथ इंडियन ओशन रीजन में जो नेवी है वो भी इसमें पार्टिसिपेट करती हैं। और एक तरह से इंटरऑपरेबिलिटी के लिए सिग्निफिकेंस है इसकी, यानी कि एक दूसरी कंट्री की जो नेवी है वो अपने एक्सपीरियंस शेयर करती है और सिक्योरिटी चैलेंज, फ्यूचर में जो मैरीटाइम सिक्योरिटी चैलेंज है उनसे कैसे निपटा जाए, इसके बारे में इसमें डिस्कस किया जाता है। इसमें और कौन-कौन सी कंट्री है इंडिया की नेवी के अलावा, बांग्लादेश की नेवी, कोमोरोज कंट्रीज है यहाँ पे, Indonesia, Madagascar, Malaysia, Maldives, Mauritius, Myanmar, Seychelles और सिंगापुर, श्रीलंका एंड थाईलैंड। जो इंडियन ओशन के आसपास की एक कंट्री है जो जैसे श्रीलंका है, म्यांमार है, बांग्लादेश है, ये थाईलैंड है आपका, इधर इंडोनेशिया है, ये आपका कोमोरोज है यहाँ पे, ये मेडागास्कर है, मॉरिशस है, सिसिली है, ये जो कंट्री है आसपास की ये पार्टिसिपेट करती हैं इसमें, मालदीव्स वगैरह भी है। इसमें डिस्कशन किया जाता है कि हाइड्रोग्राफिक डोमेन और मैरीटाइम इंफॉर्मेशन एक दूसरी कंट्री के साथ शेयर की जाती है। हाइड्रोग्राफी का मतलब है, हाइड्रो जहाँ पे वर्ड आ जाए मतलब पानी की बात हो रही है, वाटर की। यहाँ पे वाटर की जानकारी के किस टाइम पे मतलब क्या इफेक्ट पड़ रहा है, कहीं पे जैसे मान लो कहीं पे वोल्केनो आ रहा है समुद्र में यहाँ पे, तो ये सब जानकारी इकट्ठा करते हैं, ये शेयर करते हैं एक दूसरी कंट्री के साथ। तो यही है इसमें। और जो मेक इन इंडिया है, इन-, इंडिया का इनिशिएटिव है, उसकी भी यहाँ पे एग्जीबिशन दिखाई गई। एग्जीबिशन का मतलब है प्रदर्शनी, मेक इन इंडिया को प्रमोट किया गया। और जो डीप सबमर्जेंस रेस्क्यू वेसल है, एक वेसल है भाई साहब शिप टाइप का, ये, ये सबमरीन के लिए बनाया गया, मतलब कैपेबिलिटी दिखाता है ये कि इंडियन नेवी की कितनी कैपेबिलिटी है। ये गोवा में जो पोर्ट है, मार्मा गोवा पोर्ट या मार्मू गोवा पोर्ट बोलते हैं इसको, यहाँ पे है ये शिप।
यही था इसके बारे में। नेक्स्ट है वन यार्स, ये ऐसे लगा हुआ है प्लूरल फॉर्म में, वैसे वन यार है ये, एक कम्युनिटी है, समुदाय, ये तमिलनाडु में। ये रिसेंटली न्यूज में इसलिए इसको रिजर्वेशन दिया गया था, वो अभी मद्रास हाई कोर्ट ने क्वेस कर दिया, यानी कि रद्द कर दिया, कैंसिल कर दिया है। वन यार देखो one of the largest most consolidated backward community है तमिलनाडु में, बैकवर्ड कम्युनिटी में आती है। और इसने नाइनटीन एटीज़ में एक विद्रोह किया, एक तरह से डिमांड की कि हमें रिजर्वेशन दी जाए, ट्वेंटी परसेंट रिजर्वेशन की डिमांड की इस कम्युनिटी ने, और टू परसेंट सेंट्रल सर्विस में और ट्वेंटी परसेंट स्टेट की सर्विस में हमें रिजर्वेशन दो, कोटा दो, इन्होंने डिमांड की प्रोटेस्ट करके। बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ने इन्हें, सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने इन्हें ten point five percent special internal reservation दे दी। जैसे मान लो बैकवर्ड क्लास को मान लो रिजर्वेशन मिली है, मान लो कि थर्टी परसेंट मिली है, ट्वेंटी सेवन परसेंट मिली हुई है, कुछ भी, तो उसमें से जितनी बैकवर्ड क्लास को मिली हुई है सारी, इसमें बहुत सारी जातियाँ आती हैं, कम्युनिटी आती है, लेकिन उसमें से भी जितनी मिली, मिली हुई है, मान लो थर्टी परसेंट है, वैसे ट्वेंटी सेवन परसेंट है बैकवर्ड ओबीसी को, ये मान लो टेन परसेंट दे दी इनको, थर्टी मान लो थर्टी परसेंट में से टेन परसेंट सिर्फ एक ही कम्युनिटी को दे दी, एक ही समुदाय को दे दी, वन ईयर को। तो टेन पॉइंट फाइव परसेंट का जो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने इन्हें रिजर्वेशन दी थी वो मद्रास हाई कोर्ट ने अभी क्वेश कर दिया, रद्द कर दिया कि एक कम्युनिटी को देखो इतनी सारी रिजर्वेशन नहीं दी जा सकती, तो इसलिए ये न्यूज़ में आया है। ये कहा है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन है, इसलिए इसको रद्द कर दिया कोर्ट ने, ये कहते हुए कि ये संविधान का वायलेशन है। नेक्स्ट है edible oil prices. Edible oil prices ये GS Paper-3 और प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। वैसे कई बार इसे देखो पढ़ चुके हैं, अलग लेक्चर भी बना हुआ है इसका। फिर न्यूज में ये न्यूज में इसलिए क्योंकि देखो ऑयल का जो प्राइस है, कुकिंग ऑयल, जैसे कुकिंग ऑयल आप यूज करते हो, सोया का, सोयाबीन का तेल या फिर तिल का तेल या सरसों का तेल, ये सारे जो कुकिंग ऑयल है इनका जो प्राइस है ना वो अभी ड्रॉप हो गया, कम हो गया है। कम होने के कारण क्या है? कम होने के कारण है कि ग्लोबल प्राइस में स्टेबलाइजेशन आ रहा है, मतलब ग्लोबली प्राइस इनका कम होता जा रहा है। ड्यूटी भी कट कर रही है बहुत सारी कंट्रीज ने, जो टैक्स लगाया हुआ था इंपोर्ट टैक्स या एक्सपोर्ट टैक्स वो कम कर दिया है। दूसरा ये है जो प्राइवेट प्लेयर्स जो होलसेल प्राइस लगाते थे वो होलसेल प्राइस भी कम हो गया है। जैसे मंडी में बेचने जाते हैं किसान, वो होलसेल प्राइस हो गया। होलसेल मतलब मंडी में किसान बेचने गए, जैसे किसान गया फार्मर मंडी में और मंडी से बेचा दुकानदारों को, तो मंडी से जो दुकानदार खरीद के लेके जाएंगे वो प्राइस हो गया होलसेल प्राइस, उसमें भी कमी आ गई है। दूसरा जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने असेंशियल कमोडिटी एक्ट को यूज करते हुए स्टॉक लिमिट लगा दी है, स्टॉक लेकिन लिमिट इंपोज कर दी है। स्टॉक लिमिट का मतलब है कि एक पर्टिकुलर मान लो एक टन, दो टन या सौ किलो से ज़्यादा तेल आप नहीं रख सकते, ये लिमिट लगा सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट इस एक्ट के अंदर, तो ये लिमिट लगा दी है। अब वो रख नहीं सकते तो उसे कहाँ करेंगे, बेचेंगे, तो बेचेंगे तो यानी कि सप्लाई होगी ऑयल की, सप्लाई जब रहेगी तो प्राइस कम आ जाएगा, अच्छी खासी सप्लाई रहेगी।
अब जो प्रीवियसली जो प्राइस इंक्रीज हुए थे ऑयल के, उसके क्या रीजन थे कि प्राइस इंक्रीज हो गए थे? उसका रीजन था कि देखो, एक तो कोविड नाइन्टीन की वजह से सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन हो गई थी कि इतनी सप्लाई हो ही नहीं पा रही थी कोविड की वजह से, आपको पता है ट्रेड वगैरह रुक गई थी, इसकी वजह से प्राइस इंक्रीज हो गए थे। नेक्स्ट है कि इनसफिशिएंट लेबर, ऑयल देखो ऑयल प्रोडक्शन में लेबर की कमी थी जिसकी वजह से प्राइस ज़्यादा बढ़ गए थे। इसके बाद एक चाइना ने बहुत ज़्यादा एडिबल ऑयल खरीद के रख लिया था अपनी कंट्री में। जब चाइना खरीद के रख लिया तो जो ग्लोबल मार्केट है उसमें ऑयल कम बच गया, तेल कम बच गया, तो जब डिमांड ज़्यादा रहेगी सप्लाई कम, तो फिर प्राइस बढ़ गया। नेक्स्ट है कि जो मेजर ऑयल प्रोड्यूसर हैं, जो कम, ऐसी कंट्री हैं, देश हैं जो ऑयल प्रोड्यूस करती हैं, उन्होंने बहुत सारी कंट्रीज ने ऐसी पॉलिसी बनाई कि देखो ऑयल से बायोफ्यूल भी बनाया जा सकता है, तो इन्होंने बायोफ्यूल पॉलिसी बनाई और ऑयल का यूज करने लगे बायोफ्यूल बनाने में। और बायोफ्यूल देखो आपका कार गाड़ी वगैरह चलाने के लिए यूज हो सकता है पेट्रोल डीजल की जगह पे। तो ये भी एक रीजन था कि ऑयल को से बायोफ्यूल बनाने लगे तो ऑयल की जो सप्लाई है वो कम हो गई, एक ये रीजन था। नेक्स्ट है गवर्नमेंट ने टैक्स और ड्यूटी बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए थे सरकार ने। जब टैक्स और ड्यूटी बढ़ा देगी तो प्राइस ऑलरेडी बढ़ जाएगा, तो ये प्राइस थे इंक्रीज होने के। इंडिया की जो डिपेंडेंस है एडिबल ऑयल पे वो कितनी है? देखो वर्ल्ड में बिगेस्ट वेजिटेबल ऑयल इंपोर्टर है इंडिया, सबसे ज़्यादा हम इंपोर्ट करते हैं, बाहरी देश से परचेज करते हैं, मंगाते हैं ऑयल, वेजिटेबल ऑयल, वनस्पति तेल। इंडिया 60% जो एडिबल ऑयल है वो अपनी इंपोर्ट से पूरी करता है डिमांड। हमारे यहाँ पे तेल इतना होता नहीं है जितना हमें चाहिए, हम जितनी हमारी डिमांड है उसको 60% डिमांड इंपोर्ट दूसरे देशों से खरीद के हम पूरी करते हैं। और ये देखो इंटरनेशनल जैसी प्रेशर होगा, मान लो इंटरनेशनल प्राइस बढ़ेगा तो इंडिया को उससे इफेक्ट पड़ेगा। इंडिया देखो पाम ऑयल इंडोनेशिया मलेशिया से मंगाता है, इंपोर्ट करता है। सोया ऑयल करता है ब्राजील अर्जेंटीना से। सनफ्लावर ऑयल बहुत सारी कंट्री है जिनमें रसिया यूक्रेन से करता है सनफ्लावर, जो सूर्य सूरजमुखी का तेल होता है, तो इन कंट्री से इंपोर्ट करता है। एडिबल ऑयल के बारे में कुछ और फैक्ट जान लो। देखो कुछ प्राइमरी सोर्स के एडिबल ऑयल होते हैं, कुछ सेकेंडरी सोर्स के एडिबल होते हैं। ये प्राइमरी सोर्स के एडिबल ऑयल आते हैं सोयाबीन ऑयल, ये प्राइमरी सोर्स है, प्राथमिक सोर्स है, प्राथमिक सोर्स एडिबल ऑयल का। रेप सीड या रेप सीड या मस्टर्ड ऑयल ये भी आता है प्राइमरी में। ग्राउंड नट मूंगफली का तेल, मस्टर्ड सरसों का तेल, सोयाबीन जानते हो आप, सनफ्लावर सूर्यमुखी का तेल, सेफ्लावर भी एक ऐसा ही फूल होता है जैसे सनफ्लावर सूरजमुखी का फूल होता है। फिर नाइजर ऑयल, ये प्राइमरी में आते हैं। सेकेंडरी में आता है जैसे आपका ऑयल पाम, ताड़ का तेल, पाम ऑयल, कोकोनट नारियल का तेल, राइस ब्रान का, कॉटन सीड और tree borne oil seed. India के सामने क्या क्या मेजर चैलेंजेस हैं, क्या क्या चुनौतियां हैं कि हम अपने इंडिया में क्यों नहीं प्रोड्यूस कर पाते, क्यों नहीं उगा पाते ये तेल वाली फसलें और तेल निकालते, क्यों नहीं निकालते। देखो एक तो इंडिया की जो फसल है वो लार्जली रेन फेड कंडीशन पे डिपेंड है। सेवेंटी परसेंट जो एरिया है ऑयल जहाँ पे उगाया जाता है, मतलब ऑयल वाली फसलें जहाँ पे उगाई जाती हैं वो रेन फेड कंडीशन में होता है, मतलब रेन फेड एरिया है। रेन फेड का मतलब है बारिश पे डिपेंड है, बारिश हो जाएगी तो फसल अच्छी हो जाएगी, नहीं होगी तो नहीं होगी। तो ये एक मुख्य कारण है, चैलेंज है इंडिया के सामने।
नेक्स्ट है कि हाई सीड कॉस्ट। देखो बीज की जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा है, इस वजह से किसान कम इन्हें खरीदते हैं और उगाते हैं। जैसे ग्राउंड नट सोयाबीन का जो सॉइल है, ग्राउंड नट और सोयाबीन का सॉइल है जो बहुत ज़्यादा उनकी प्राइस है इसके सीड की। नेक्स्ट है कि small holding with limited resources. बहुत ज़्यादा किसान हमारे यहाँ पे देखो छोटे किसान हैं जिनके पास टू हेक्टेयर से भी कम ज़मीन है, तो वो ये खाने वाली जो फसलें वो ज़्यादा प्रेफर करते हैं। ये ग्राउंड नट ऑयल या सोयाबीन ऑयल या कोई और ऑयल की फसलें नहीं उगाना पसंद करते हैं और उनके पास लिमिटेड रिसोर्स भी है इसकी वजह से। नेक्स्ट है लो सीड रिप्लेसमेंट रेट है हमारे इंडिया में। सीड रिप्लेसमेंट रेट का मतलब ये है कि जैसे मान लो ये खेत में फसल हमने उगाई तो हम बाजार से बीज खरीद के लेके आए और यहाँ पे उगा दी किसान ने। अब ये क्या करेगा, अगले साल बीज खरीद के नहीं लाएगा नया, इसमें से जो उगाए उसमें से मतलब रख लेगा सीड बीज। जैसे मान लो गेहूँ उगाया, गेहूँ उगाया तो यहाँ पे जो गेहूँ बचा उसमें से एक बोरी भर के रख लिया, अगले साल उसी को अपने खेत में बो देगा, अपने खेत में लगा देगा, उसी को ग्रो कर लेगा, नया सीड नहीं खरीदेगा। तो ये नया सीड खरीदेगा मतलब हाई सीड रिप्लेसमेंट रेट, अगर नया नहीं खरीदेगा उसी को यूज कर लेगा तो लो, कम, लो सीड रिप्लेसमेंट रेट। तो हमारे यहाँ पे लो सीड रिप्लेसमेंट रेट है, यानी कि नया सीड किसान नहीं खरीद पाते उनकी इनकम की वजह से। इसकी वजह से जो प्रोडक्टिविटी है वो भी लो रहती है। प्रोडक्टिविटी आप जानते हो उत्पादकता, अगर इसमें पहले मान लो एक खेत में एक टन हो रहा है अनाज, अगर अगले साल दो टन हो जाए तो इसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ गई, तो ये है प्रोडक्टिविटी। लेकिन ये प्रोडक्टिविटी कम है ऑयल सीड की। ये नोट करके रखना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमारी ने national edible oil mission oil palm launch किया है ताकि डोमेस्टिक ऑयल सीड प्रोडक्शन बढ़ सके, और ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अलग से लेक्चर में बना हुआ है इसके लिए। नेक्स्ट टॉपिक है what are technical textile. Textile का मतलब आप जानते हो कपड़े, और ये कौन से कपड़े हैं, टेक्निकल कपड़े, टेक्निकल टेक्सटाइल। ये GS Paper 3 और प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। टेक्सटिकल, ये टेक्निकल टेक्सटाइल होते क्या है पहले ये जानते हैं, फिर न्यूज़ में क्यों ये जानेंगे। देखो ऐसा टेक्सटाइल मटेरियल या प्रोडक्ट जो मैन्युफैक्चर हुआ है प्राइमरी टेक्निकल परफॉर्मेंस के लिए, मतलब टेक्नोलॉजी पर्पज के लिए यूज किया जाता है, ऐसे कपड़े को टेक्निकल टेक्सटाइल बोलते हैं। या कोई ऐसी फंक्शनल प्रॉपर्टी हो जिसका यूज एस्थेटिक और डेकोरेटिव करैक्टरिस्टिक के लिए ना हो। देखो कपड़ा सजावट के लिए भी यूज होता है, आप यूज करते हो अपने बेड शीट के लिए या कपड़े पहनने के लिए, ये सजावट के लिए हो गया, डेकोरेटिव के लिए, एस्थेटिक के लिए। लेकिन इसके लिए यूज ना होते हुए किसी टेक्नोलॉजी के लिए हो, यूज हो, उसकी ऐसी प्रॉपर्टी, ऐसी विशेषता हो जो टेक्निकल हो, तब उस टेक्सटाइल को, कपड़े को बोलेंगे टेक्निकल टेक्सटाइल। वो कैसा भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है कि किस एरिया में यूज होता है। इसको बारह कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एग्रोटेक बोलते हैं, एग्रोटेक टेक्सटाइल जो एग्रीकल्चर में यूज होता है, जैसे फसल वगैरह को आपने देखा होगा कभी ढक देते हैं ऊपर कपड़े से ताकि जो कीड़े वगैरह नुकसान ना पहुंचाए, तो ये कहाँ पे टेक्नोलॉजी में यूज होता है, यूज हो रहा है एग्रीकल्चर के लिए, तो ये क्या हो गया, टेक्निकल टेक्सटाइल हो गया। ये भी कौन सा वाला, एग्रोटेक।
बिल्ड टेक जो बिल्डिंग में यूज होता है, जैसे मान लो बिल्डिंग बनती हुई देखी होगी आपने शहर में, हरा हरा सा कपड़ा ढक देते हैं, वो क्या है, टेक्निकल टेक्सटाइल। क्लॉथ टेक, ऐसी बहुत सारी कैटेगरी हैं, ये आप पढ़ सकते हो, हर जगह यूज होता है ये। जैसे ये देख सकते हो इमेज में, ये देखो हवाई जहाज की सीटों पे यूज हो रहा है टेक्निकल टेक्सटाइल। डॉक्टर वगैरह यूज कर रहे हैं देखो कपड़े पहनने के लिए, और ये ग्लव्स भी क्या है, कपड़े के जैसे बना दिए, तो ये क्या हो गया, टेक्निकल टेक्सटाइल। <clears throat> और देखो कहीं पे भी दरी वगैरह या आपके सड़क बनाने के लिए कपड़ा यूज हो सकता है, वो भी टेक्निकल टेक्सटाइल। सेंटर टारगेट कर रही है कि अगले तीन साल में पाँच गुना ज़्यादा हमें टेक्निकल टेक्सटाइल का एक्सपोर्ट बढ़ाना है, हमारे देश से निर्यात करना है, एक्सपोर्ट बढ़ाना है। टेक्निकल टेक्सटाइल की मार्केट और इंडिया का शेयर है वो अभी कम है। देखो जो पूरे वर्ल्ड में टेक्निकल टेक्सटाइल की मार्केट है 250 बिलियन डॉलर की है, जिसमें से इंडिया का शेयर है 19 बिलियन डॉलर। तो इसको आगे बढ़ाना चाहता है पाँच गुना इंडिया। बिगेस्ट प्लेयर कौन है टेक्निकल टेक्सटाइल में? सबसे ज़्यादा यूएस एक्सपोर्ट करता है, फिर वेस्ट यूरोपियन कंट्री, फिर चाइना और फिर जापान। गवर्नमेंट ने क्या क्या इफर्ट किए हैं टेक्निकल टेक्सटाइल का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए और ज़्यादा एक्सपोर्ट करने के लिए? जनवरी 2019 में गवर्नमेंट ने देखो ये कोड इशू किया था टेक्निकल टेक्सटाइल के लिए, जिसका नाम है 207 एच एस एन कोड। ये देखो इसमें क्या है, इंडिया दो साल के अंदर ही नेट एक्सपोर्टर बन गया था टेक्निकल टेक्सटाइल का। मतलब अब हम क्या है, मंगाते नहीं है बाहर से, इंपोर्ट नहीं करते, बल्कि हम जो यहाँ पे बनाते हैं एक्सपोर्ट करते हैं बाहर के देशों को। एक नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन भी फरवरी में लास्ट ईयर 2020 में लॉन्च किया था इंडिया ने, ताकि टेक्निकल टेक्सटाइल हमारे इंडिया में ज़्यादा बन सके। फिर देखो 92 टेक्निकल टेक्सटाइल आइटम है जो हमने गवर्नमेंट ने मैंडेटरी कर दिया है कि उनका यूज मैंडेटरी है। मैंडेटरी मतलब अनिवार्य, कंपलसरी है कि वो आप यूज करोगे एग्रीकल्चर के लिए, हॉर्टिकल्चर के लिए, मतलब कृषि के लिए, फूलों का उत्पादन करते हो या वेजिटेबल्स के लिए ढकने के लिए, या हाईवे बनाने के लिए, रेलवे बनाने के लिए, वाटर रिसोर्सेज में या मेडिकल एप्लीकेशन में यूज करोगे। जो national technical textile mission launch किया था 2020 में cabinet committee on economic affairs, जिसे प्राइम मिनिस्टर हेड करते हैं, इन्होंने ये अप्रूवल दे दी थी 2020 में और 1480 करोड़ रुपए इसके लिए अलोकेट किए और national technical textile mission launch किया 2020 में। इसका एम, लक्ष्य, टारगेट क्या था? इसका टारगेट यही था कि टेक्निकल टेक्सटाइल में इंडिया ग्लोबल लीडर बन के उभरे और हम क्या है ज़्यादा से ज़्यादा टेक्निकल टेक्सटाइल का डोमेस्टिक मार्केट में भी यूज बढ़ाएं। इस मिशन में देखो चार साल के लिए इंप्लीमेंट होगा, 2020-21 से अगले चार साल के लिए। इसमें चार कंपोनेंट है। फर्स्ट कंपोनेंट ये है कि इसमें research and development and innovation पे जोर दिया जाएगा। उसके लिए एक हज़ार करोड़ रुपए दिए गए कि फाइबर लेवल पे और एप्लीकेशन लेवल पे, जिनका एप्लीकेशन हो जियो में, एग्रो में, मेडिकल स्पोर्ट्स में, खेल वगैरह में, या मोबाइल टेक्सटाइल या development of biodegradable technical textile, इनके लिए रिसर्च हो, इनोवेशन हो, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे यहाँ पे आविष्कार हो, तो इनके लिए एक हज़ार करोड़ रुपए दिए गए। सेकंड कंपोनेंट इस मिशन में यह है कि जो डेवलपमेंट मार्केट का हो टेक्निकल टेक्सटाइल के लिए हमारे इंडिया में, इसका प्रमोशन हो ज़्यादा से ज़्यादा। इसके लिए टारगेट रखा गया डोमेस्टिक मार्केट का साइज है जो अभी डॉलर फोर्टी बिलियन है, इसको 2024 तक फिफ्टी डॉलर बिलियन कर देना है, ये टारगेट है इसमें। नेशनल मिशन जो है टेक्सटाइल के लिए, नेशनल टेक्सटाइल मिशन जो है नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन में। थर्ड कंपोनेंट ये है कि एक्सपोर्ट प्रमोशन करना है टेक्निकल टेक्सटाइल का। अभी देखो 1400 करोड़ से लेके 20,000 करोड़ तक ये 2021-22 तक है। अगले चार साल में देखो ये 10 परसेंट एवरेज इंक्रीज करना है, आगे एक्सपोर्ट बढ़ाना है। लास्ट कंपोनेंट इसमें यह है कि एजुकेशन एजुकेशन ट्रेनिंग और स्किल डेवलपमेंट करना है, मतलब दक्षता देनी है, ट्रेनिंग देनी है, ज़्यादा से ज़्यादा कंपनीज में लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा टेक्निकल टेक्सटाइल बनाया जाए और यहाँ से एक्सपोर्ट किया जाए। एजुकेशन देंगे, इसके रिगार्डिंग शिक्षा देंगे। नेक्स्ट है what is input tax credit. Input tax credit के बारे में देखो पहले कई बार पढ़ चुके हैं, स्पेशल लेक्चर में भी पढ़ा हुआ है हमने ये। ये GS Paper-3 और प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें देखो सेंट्रल गवर्नमेंट जो central board of indirect tax और कस्टम है, ये क्या है, बोर्ड है जो इनडायरेक्ट टैक्स वगैरह के लिए रेगुलेशन वगैरह बनाता है, उसको देखता है कि हाँ सही से इनडायरेक्ट टैक्स वसूला जा रहा है या नहीं। ये जो बोर्ड है इसने एक नए नॉर्म्स बनाए, नॉर्म्स का मतलब रूल बनाए। कुछ देखो जीएसटी ऑफिसर थे, जीएसटी जो वसूलते हैं वो ऑफिसर थे, उन्होंने जो इनपुट टैक्स क्रेडिट है बंद कर दिया बहुत सारे जो बिजनेसमैन है कंपनी है जिन्हें इनपुट टैक्स क्रेडिट दिया जाता है। ये इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या है इसके बारे में पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। अभी दो तीन लाइन ये पढ़ लो कि अभी न्यूज में क्यों है, क्योंकि जीएसटी के जो ऑफिसर हैं, अधिकारी हैं, उन्होंने रोक दिया कुछ कंपनीज का, बिजनेसमैन का। उन्होंने कहा कि देखो हमने सस्पिशन पे नहीं रोका है, कि हमें सिर्फ डाउट या संदेह नहीं है इसलिए हमने रोका है इनका, क्योंकि हमारे पास एविडेंस है, प्रूफ है, सबूत है हमारे पास, मटेरियल एविडेंस है, इस वजह से हमने इनका इनपुट टैक्स क्रेडिट रोका है। तो इसलिए central board of indirect tax और कस्टम है, इस बोर्ड ने नए नियम बनाए इनपुट टैक्स क्रेडिट के लिए। न्यू नॉर्म्स क्या है? नए नियम यह है कि फाइव स्पेसिफिक सर्कमस्टेंसेस दिए हैं जिनमें जो क्रेडिट है वो ब्लॉक किया जा सकता है किसी सीनियर टैक्स ऑफिसर के द्वारा। इसमें देखो होगा जब मान लो कोई सेलर, मान लो कोई कंपनी का मालिक है या कोई भी आदमी है, अगर वो गलत इनवॉइस बनवा लेता है। इनवॉइस का मतलब होता है जैसे मान लो आप दुकान से सामान खरीद के गए, दुकानदार ने आपको बिल दिया, जो आपको एक पर्ची दी और उसके पास जो बिल की बुक होगी, बिल बुक, उसमें देखो नीचे कार्बन लगा के एक वो पर्ची अपने पास रख लेता है उसकी और एक आपको दे देता है। जो आपको दे देगा, जो आपने सामान खरीदा वो तो है बिल, और जो उसने अपने पास रख लिया वो भी यही है, जो आपको बिल दिया उसी की कॉपी है, लेकिन जो उसने दुकानदार ने अपने पास रखा वो है इनवॉइस। तो ये गलत इनवॉइस बनवा लेते हैं बहुत सारे बिजनेसमैन, क्योंकि जीएसटी रिटर्न जो इनपुट टैक्स क्रेडिट रिटर्न है वो इनवॉइस पे दिया जाता है। तो ये जो अब इसमें नए नियम में ये कहा है जो कमिश्नर है या इससे अबल मतलब अबव लेवल के अधिकारी, कमिश्नर से अबव होना चाहिए, यानी कि असिस्टेंस कमिश्नर से नीचे नहीं होना चाहिए इस रैंक का, वही इनपुट टैक्स क्रेडिट को ब्लॉक करेगा अगर करना है तो। तो ये है क्या इनपुट टैक्स क्रेडिट? देखो ये क्रेडिट क्या है, इसमें यह है बिजनेस है जो वो जैसे मान लो कोई माल खरीदा, ये माल खरीदा इसने, मान लो कोई पेन बनाने वाली फैक्ट्री है, इसने मान लो प्लास्टिक खरीदी, फिर स्याही खरीदी, इंक खरीदी और फिर जाके पेन बनाया। लेकिन जब इसने प्लास्टिक और इंक खरीदी थी तो उसमें भी टैक्स भरा था।
अब ये जब पेन बना के पेन बन गया, बेचेगा तो इसे बेच रहा है, अब इस पर भी टैक्स भर रहा है। तो गवर्नमेंट क्या करती है कि जो आपने इनपुट पे टैक्स दिया था वो आपको वापस कर देंगे, यानी कि जो प्लास्टिक खरीदा था तब टैक्स दिया था गवर्नमेंट को, इंक खरीदी थी तब टैक्स दिया था, वो वापस कर देंगे, इनपुट पे टैक्स वापस कर दिया, इसीलिए नाम है इसका इनपुट टैक्स क्रेडिट, यानी कि जो इनपुट पे टैक्स दिया वो वापस दे देंगे, बस आउटपुट पे टैक्स लगेगा। इसमें कुछ एक्सेप्शन है, जैसे जो बिजनेसमैन या कंपनी कंपोजिशन स्कीम के अंदर आती हैं वो उन्हें इनपुट टैक्स क्रेडिट का लाभ नहीं मिलता, क्योंकि उन्हें अलग से लाभ दिए जाते हैं। कंपोजिशन स्कीम एक अलग से चलाई हुई है गवर्नमेंट ने, लेकिन इसमें मिसयूज की बहुत ज़्यादा परेशानी है। मिसयूज की देखो यही है, मिसयूज का मतलब गलत तरीके से इनवॉइस बनवा लेते हैं, इनवॉइस बनवा के फेक गलत इनवॉइस बनवा के कह देते हैं हमने इतना टैक्स पहले भरा हुआ है, तो वापस लेने की कोशिश करते हैं बहुत सारे बिजनेसमैन और लोग। लगभग देखो 80% ऑफ टोटल जीएसटी लाइबिलिटी इसमें इनपुट टैक्स क्रेडिट के द्वारा सेटल की जाती है और 20% केवल कैश के द्वारा की जाती है। प्रेजेंट जो डिस्पेंसेशन है उसमें देखो इनपुट टैक्स क्रेडिट की रियल टाइम मैचिंग नहीं हो रही है इसकी वजह से। करंटली देखो यह है कि गैप बहुत ज़्यादा है इनपुट टैक्स क्रेडिट में और जो टैक्स भरते हैं सप्लायर, इसकी वजह से ये नए नियम बनाए गए हैं। नेक्स्ट टॉपिक है draft mediation bill. Draft mediation bill लेके आई है गवर्नमेंट अभी। मेडिएशन का मतलब होता है कि एक तरह से कंप्रोमाइज करवाना, बीच बचाव कराना। ये क्या एक अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन लेके आ रहे हैं, आने जा रहे हैं, जो फिलहाल के हमारे देश में कानून लॉ बने हुए हैं उन्हीं को दोबारा से इनेक्टमेंट करेंगे, कुछ संशोधन करेंगे। इनेक्टमेंट का मतलब होता है कोई लॉ बनाना, कानून बनाना। उसमें ये करेंगे कि देखो जैसे मान लो हमारे कोर्ट सिस्टम है जो इंडिया का, बहुत ज़्यादा डिले चलता रहता है, बहुत ज़्यादा केस 10 साल 20 साल तक चलते रहते हैं। तो कोई कंपनी का जैसे केस है वो इतने देर ना चले, उसे अलग से एक अलग से मेडिएशन सेंटर हो जिसकी वजह से सुलझा लिया जाए। तो ऐसे सेंटर बनाने की बात हो रही है, ये मेडिएशन करवाएंगे इसके थ्रू। तो इन जो लॉ बने हुए हैं एग्जिस्टिंग लॉ, उनमें चेंजेस किया जा रहा है इस बिल के द्वारा। ड्राफ्ट बिल में क्या क्या ऑब्जेक्टिव रखें, मतलब ऑब्जेक्टिव का मतलब टारगेट, लक्ष्य। इसमें यह है कि अगर देखो जब जल्दी से हमारे देश में किसी केस का निपटारा हो जाएगा, मान लो कोई कंपनी बाहर से आ रही है, विदेशी कंपनी, तो वो कहेगी हाँ भाई साहब हमारे यहाँ यहाँ पे जल्दी से केस का निपटारा हो जाता है। अगर मान लो गवर्नमेंट से या किसी कंपनी से डिस्प्यूट हो गया तो वो कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा हमारे यहाँ पे आएंगी, यहाँ पे कॉमर्शियल कंपनी आएंगी ज़्यादा से ज़्यादा। एक तो ये इसका ऑब्जेक्टिव है कि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी आए। नेक्स्ट है कि डोमेस्टिक जो इंटरनेशनल मेडिएशन सेटलमेंट एग्रीमेंट है उनका हमारे देश में इन्फोर्स करना, यानी कि जो इंटरनेशनल कुछ रूल है, एग्रीमेंट है जिन पे इंडिया ने साइन किया हुआ है कि मेडिएशन हमारे यहाँ पे सही होगा, यानी कि जो डोमेस्टिक रूल भी बनाए हुए हैं उनका पालन होगा, इसलिए मेडिएशन सेंटर बनाए जा रहे हैं। और दूसरा ये है मेडिएटर रजिस्टर किए जाएंगे। कोई मान लो नई बॉडी बनना चाहती है, मान लो कोर्ट की तरह ही रहते हैं लेकिन कोर्ट नहीं रहता ये, इन पे मामला दर्ज किया तो ये कोई बनना मेडिएटर का काम करना चाहता है मान लो, तो ये रजिस्टर कराएंगे पहले, ताकि कम्युनिटी मेडिएशन को प्रमोट किया जाए, इंकरेज किया जाए। और देखो ऑनलाइन मेडिएशन की सुविधा भी उपलब्ध होगी। कोई मान लो ऑनलाइन दर्ज कर रहा है केस और अपना सेटलमेंट कराना चाहता है तो ऑनलाइन की सुविधा भी होगी इसमें। मेन फीचर क्या क्या है इस एक्ट में, मतलब जो ये बिल लेके आए हैं, अभी तो एक्ट नहीं बना, जब पास हो, हो जाएगा, जब एक्ट बन जाएगा, कानून बन जाएगा। इसमें यह है प्री लिटिगेशन मेडिएशन की प्रपोजल होगा।
प्री लिटिगेशन का मतलब कोर्ट में दाखिल ना करने से पहले कोर्ट में ना जाओ केस दाखिल करने के लिए, पहले से मेडिसन सेंटर में जाओ, वहाँ पे अपना केस सुलझवाओ। तो यानी कि जो लिटिगेंट है उसके सेफ गार्ड का इंटरेस्ट का मतलब सेफ गार्ड होगा इंटरेस्ट का, वो कंपिटेंट जो मान लो कंपिटेंट जुडिस एडजुकेटरी फोरम है या कोर्ट है, उसमें वो रिलीफ, अर्जेंट रिलीफ भी ले सकते हैं। मान लो उन्हें अर्जेंट रिलीफ चाहिए कि तुरंत चाहिए फैसला, तो क्या है कि वो कोर्ट में जाके अप्रोच कर सकते हैं। और कोर्ट देखो जब तक सेटलमेंट फुल नहीं हो जाता मेडिसिन सेंटर में, तो कुछ डायरेक्शन दे सकता है कि भाई साहब ये सेटलमेंट कर लो तब तक, जैसे मान लो किसी की डील हो रही है दस हज़ार करोड़ की कितने की, और आपस में कंट्री का डिस्प्यूट है, तो उनको सेटल कराने के लिए अर्जेंट नीड, मतलब अर्जेंट नीड है किसी कंपनी को, तो वो सेटल करा सकता है। जब तक फाइनल डिसीजन ना आ जाए तब तक वो माना जाएगा डिसीजन जो कोर्ट ने कहा है, वरना फाइनल डिसीजन के बाद मेडिसिन सेंटर का, तो उसमें मेडिसिन सेटलमेंट एग्रीमेंट होगा। ये एक तरह से देखो बहुत सारी कंट्री हैं, उन्होंने एग्रीमेंट, इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो साइन किए हुए, इंडिया ने भी किए हुए, उनको ही एक तरह से इंप्लीमेंट करने के लिए ये लाया जा रहा है। मेडिसिन प्रोसेस देखो प्रोटेक्ट करेगा, जो भी पार्टी है उसे प्रोटेक्ट करेगा, और मेडिसिन सेटलमेंट एग्रीमेंट का रजिस्ट्रेशन होगा। और देखो ये स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, तालुक लेवल पे 90 डेज के अंदर अंदर ये रजिस्ट्रेशन होगा इसका। नेक्स्ट है कि इसमें जो मेडिएशन काउंसिल ऑफ इंडिया एक एस्टेब्लिश की जाएगी, मेडिएशन काउंसिल ऑफ इंडिया। दूसरा इसमें कम्युनिटी मेडिएशन की भी फैसिलिटी दी जाएगी जब ये बिल पास हो जाएगा। तो बैकग्राउंड क्या है कि इंडिया क्यों बनाना चाहता है, देखो मेडिएशन के लॉ ऑलरेडी है भी हमारे यहाँ पे, उनके रूल्स रेगुलेशन ऑलरेडी बने हुए हैं, उनको स्ट्रेंथन करने के लिए इंडिया ये लेके आ रहा है। और ये बिल देखो इसलिए है कि बहुत सारे जो कॉन्सिलिएशन या मेडिएशन कराए जाते हैं उनकी टर्म को, जैसे इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस की जाती हैं, जैसे सिंगापुर में है मेडिएशन सेंटर, या मान लो जैसे और जगह पे मेडिएशन सेंटर है, तो उनके जो रूल्स रेगुलेशन है जिन पे इंडिया ने साइन कर रखा है उन्हीं को इंप्लीमेंट करने के लिए ये लाया जा रहा है। जैसे सिंगापुर कन्वेंशन है, सिंगापुर कन्वेंशन ऑन मेडिएशन, ये कन्वेंशन बहुत सारी कंट्री ने साइन की हुई है। जो कंट्री साइन कर देती है इस पे कन्वेंशन पे एक एग्रीमेंट है, समझौता ही मान लो, उसको यहाँ पे अपने यहाँ पे मेडिसिन मेडिएशन फैसिलिटी दी, मतलब प्रोवाइड करनी होती है, ताकि कोर्ट से बाहर जल्दी से किसी भी डिस्प्यूट का, विवाद का सेटलमेंट हो सके। तो इंडिया ने भी साइन कर रखा है इसको, तो इंडिया ने इसी को इंप्लीमेंट करने के लिए, लागू करने के लिए ये लॉ में कुछ बदलाव करने जा रहा है, इंडिया इनेक्ट करने जा रहा है लॉ। इनेक्ट का मतलब लॉ बनाना, कानून बनाना। तो यही थे आज के टॉपिक बस।